देखिए कितने फूले फूले बने हैं भटूरे। बने हैं ना? तो आइए आज भटूरे बनाते हैं। मैं हूँ मनीषा और मेरे channel the Flavours of Life में आपका स्वागत है। आइए मैं इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए ये अंदर से कितना जालीदार बना है। तो अगर आप भी ऐसे फूले और जालीदार भटूरे बनाना चाहते हैं तो इस recipe को ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने 2 कप मैदा लिया है। उसके बाद इसमें बीच में मैंने जगह बनाई है और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे मैं ऐड करूँगी। इसमें सबसे पहले मैंने 1/4 कप दही का इस्तेमाल किया है। ये दही घर की है और हल्की सी खट्टी की साइड है, तो इसलिए मैंने 1/4 ही लिया है। उसके बाद चीनी डाला है, नमक डाला है, क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। 1 टीस्पून के बराबर Baking powder डाला है और हाफ टी स्पून के बराबर मैं यहाँ पे Baking soda भी डालूँगी। उसके बाद इसमें 1 टेबल स्पून Oil डालूँगी। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और फिर इसमें 1/4 कप सूजी डालूँगी। ये बारीक वाली सूजी है, अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप उसे एक बार मिक्सी में चला लें और उसके बाद डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद धीरे-धीरे मैदा को भी उसमें मिक्स करते जाना है। ये जो मेन भटूरे में काम है वो आटा लगाने का ही काम है। आटा आपका जितना सॉफ्ट लगेगा भटूरा उतना ज़्यादा अच्छा बनेगा। उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक नरम मुलायम आटा गूंथ लें। पहले जब मैं भटूरे बनाती थी तो कई बार कुछ भटूरे फूलते थे, कुछ नहीं फूलते थे, लेकिन बहुत बार ट्राई करते करते तब मुझे समझ में आया कि मैं क्या गलतियाँ करती थी। मैं उसका आटा ही बहुत अच्छा नहीं लगा पाती थी। इसका आटा बिल्कुल सॉफ्टर साइड होता है और उसे गूंथने में कम से कम 5 से मिनट का टाइम तो लग ही जाता है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके उसे पटक पटक के काफ़ी देर तक मसल मसल के हमें इसका आटा गूंथना होता है। इसमें हमें एक्चुअली अंदर में एक तरह से समझिए तो एयर भरना होता है, इसीलिए ये थोड़ा टाइम टेकिंग काम है। लेकिन अगर एक बार भटूरे का आटा अच्छे से आपने लगा लिया तो आपके हर एक भटूरे फूलेंगे, ये मेरी गारंटी है। बस मेरा आटा लग चुका है, देखिए ये सॉफ्ट हो चुका है। अब मैं थोड़ा सा अपने हाथों पे तेल लगा के सब तरफ डो के लगा दूँगी और इसे रेस्ट होने के लिए 2 से 2.5 घंटे तक छोड़ दूँगी।
उसके बाद मैं इसके भटूरे बनाऊँगी। साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं एक बार और नीट कर रही हूँ। बहुत हल्के हाथों से नीट करना है, नहीं तो इसमें जो एयर भरी है हमने, वो निकल जाएगा। तो बहुत लाइट हैंड से हम एक बार नीट करके और इसके भटूरे बना लेंगे। इन भटूरों को बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन अगर आप इंस्टेंट भटूरे बनाना चाहते हैं तो वो आप इनो फ्रूट सॉल्ट डाल करके या फिर वो जो एक सोडा आता है वो डाल करके आटा लगा के और इंस्टेंट भटूरे बना सकते हैं। बस उसके बाद मैं भटूरों को शेप दे रही हूँ। शेप आप अपने अकॉर्डिंग दे लें, जैसा भी चाहे, गोल, लंबा। लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि आप भटूरों को थोड़ा पतला बेलें, तभी ये क्रिस्प लगेंगे खाने में। बस मेरे भटूरे बेल चुके हैं और अब मैं इन्हें तलूँगी। तलने से पहले मैं बताऊँगी कि हमारे जो ऑयल का टेम्परेचर है वो एकदम हाई फ्लेम पे धुएंदार गर्म होना चाहिए, तभी हमारे भटूरे फूलेंगे। बस भटूरे को बनाने में दो ही ट्रिक होती है, एक आटा लगाने की और दूसरा तेल गरम रखने की। तेल जितना ज़्यादा गरम होगा भटूरे हमारे फूलेंगे ही फूलेंगे। देखिए फूल गया ना। आइए मैं दूसरा भी आपको बना करके दिखाती हूँ। ये भी अच्छी तरह से फूल जाएगा, मैं फॉर श्योर हूँ, क्योंकि आटा हमने अच्छा लगाया था। तो बस तैयार हैं ये भटूरे। तो अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें। Press the bell button. Thank you for watching. Bye.